वुपाल से खबर जहां कॉंस्टेबल से मारपीट मामले में बड़ा खुला सा हुआ है आपको पता दे आयोध्यानगर थाना प्रभारी रितेश शर्मा निलंबित कर दिये गए है थाना प्रभारी को निलंबित कर लाइन अटेच किया गया है देर रात तक शराद दुकान खुली रहने पर कारवाई हुई है मारपीट करने वाले दोनों व्यापारी भी गिरफतार हुए है और उपियों के मकान भी गिराए जा सकते है तो बड़ी कारवाई हुई है मारपीट मामले में खाना प्रभारी को निलंबित करते हुए लाइन अटेच किया गया शराद दुकान जो है वो खाली रहने पर कारवाई की गई थी खुली रहने पर माफ कीजे कारवाई की गई थी मारपीट करने वाले दोनों व्यापारी भी गिरफतार कर लिए गए हैं